लेकिन निश्चित तौर पर हमने अभी दो उपचुनाव में घूमा है, क्योंकि हम लोग अलग चुनाव लड़ रहे थे। निश्चित तौर पर हमारा संगठन कमजोर है।
बिहार में दो सीटों पर उपचुनाव के करारी हार के बाद अब Congress में आत्ममंथन शुरू हो गया है। आपको बता दें कि दो सीटों पर Congress ने राजद से अलग हटकर चुनाव लड़ा था और मुंह की खानी पड़ी थी, यानी दोनों सीट अब जदयू के खाते में है। राजद और Congress दोनों सीटें हार चुकी है। ऐसी स्थिति में खबर आ रही है कि Congress में बड़े स्तर पर उलटफेर हो सकता है। आपको बता दें कि madan mohan jha के बारे में एक चिट्ठी भी लिखी गई है सोनिया गांधी को। ऋषि मिश्रा एक Congress के पूर्व में विधायक रहे हैं, Congress के नेता हैं, उन्होंने लिखा है। सीधे तौर पे हम आपको वीडियो सुनवाते हैं जिसमें Congress के विधायक दल के नेता ajit sharma ने कहा है कि आने वाले दिनों में बड़े स्तर पर बदलाव होगा।
देखिए, ये तो आदरणीय सोनिया गांधी, आदरणीय rahul gandhi जी फैसला लेंगे, लेकिन निश्चित तौर पर हमने अभी दो उपचुनाव में घूमा है, क्योंकि हम लोग अलग चुनाव लड़ रहे थे। निश्चित तौर पर हमारा संगठन कमजोर है और मैं चौदह जनवरी के बाद मैं पूरे बिहार का दौरा कर रहा हूँ, दो चीज़ों से लेके, एक तो हर गांव में दस डेडिकेटेड वर्कर बनाऊंगा और जो Congress ने उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी के बाद से जो काम किया है देश के लिए, पीएसयू सेक्टर से बनाना, बड़े-बड़े रोजगार देना। आपने एक बार पाकिस्तान ने दुस्साहस किया था तो इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी, दो फांक कर दी पाकिस्तान को और बांग्लादेश बना। आज नरेंद्र मोदी जी क्या पिछले चुनाव में कहे, देश खतरे में है, एक बम गिरा तो। अरे यार, सेना मेरा इतना शक्तिशाली है, मेरे भारतवर्ष के जवान इतने शक्तिशाली है, जब इंदिरा गांधी उस समय जो आर्थिक स्थिति चरमराई हुई थी तब उसको हम हंगामा करके उसको दो फांक किया, आप क्यों नहीं पाकिस्तान को जवाब दे रहे हो? तो सिर्फ गुमराह मत कीजिए। इसलिए आप जो ये कह रहे हैं Congress में फेरबदल तो, तो होना ही है, हो, होता ही रहता है, लेकिन हम लोगों को हर गांव में जाके दस डेडिकेटेड वर्कर बनाना है। और Congress क्या की है आज तक आज़ादी के बाद से, और भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार चौदह में दो करोड़ युवकों को रोजगार देंगे, नोटबंदी करके क्या फ़ायदा मिला, क्या कॉरपोरेट के हाथों जो बेचे जा रहे हैं पीएसयूज, वो सब बातें हम लोग जनता को बताने का काम करेंगे और निश्चित तौर पर Congress मजबूत होगी और दो हज़ार चौबीस में केंद्र में सरकार बनेगी।
तो देखा आपने किस तरीके से ajit sharma ने कहा है कि जिस प्रकार से चुनाव में हमारा प्रदर्शन काफी खराब रहा है, ऐसी स्थिति को देखते हुए अब एक बार फिर से Congress में बड़ा उलटफेर होने जा रहा है। यानी वो चौदह तारीख के बाद पूरे बिहार का भ्रमण करेंगे, उसके बाद बड़ा उलटफेर होगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि madan mohan jha की छुट्टी हो सकती है। इसके पहले भी ऐसी खबर आई थी कि Congress के जो अध्यक्ष हैं बिहार प्रदेश के, उनकी छुट्टी की जा सकती है, madan mohan jha का पद जा सकता है। एक बार फिर से ajit sharma ने भी इन बातों पर मुहर लगाई है और कहा है कि हो सकता है कि सोनिया गांधी और rahul gandhi जो फैसला करे बिहार के बारे में, लेकिन ये तय है कि हमारा प्रदर्शन काफी खराब रहा है, तो आने वाले दिनों में सांगठनिक फेरबदल देखने को मिलेगा।